हम लोग का डिमांड है कि Bangladesh में स्टूडेंट के ऊपर गोली चलाया गया है, एक सौ चौवालीस लोग के मौत होने की खबर है। जो लोग गोली चलाए हैं वो भी तो किसी टाइम में स्टूडेंट रहे होंगे। ये कैसे पॉसिबल है कि स्टूडेंट तो कोई दंगा वाला आदमी तो नहीं है, वो तो लिखा पढ़ा करके इंसान बनने के लिए वहाँ पे एहतजाज किया, उस पे पर गोली चलाना ये बहुत ही गलत है। और ये जो लोग चलाए वो भी तो कभी स्टूडेंट रहे थे। ये पूरा दुनिया का स्टूडेंट तो एक है भाई, इसमें तो ना कोई ए, इंडिया का स्टूडेंट, ना Bangladesh का स्टूडेंट, ना पाकिस्तान का स्टूडेंट, तो सब एक जैसा स्टूडेंट है। इसलिए ये जो किया है इस तरह से गोली चलाना, मतलब कि जानवर को जैसे परिंदे पे गोली चलाता उस तरह से गोली चलाए, ये इसको तो बर्दाश्त नहीं किया जाता। आज हम लोग Bangladesh हाई कमीशन में जाकर के डिप्यूटेशन दे रहे हैं, उसके बाद फिर अगर नहीं होगा तो और भी ज़्यादा बड़ा हम लोग एहतजाज करेंगे। हम लोग का डिमांड है कि Bangladesh में स्टूडेंट के ऊपर गोली चलाया गया है, एक सौ चौवालीस लोग के मौत होने की खबर है। जो लोग गोली चलाए हैं वो भी तो किसी टाइम में स्टूडेंट रहे होंगे। ये कैसे पॉसिबल है कि स्टूडेंट तो कोई दंगा वाला आदमी तो नहीं है, वो तो लिखा पढ़ा करके इंसान बनने के लिए वहाँ पे एहतजाज किया, उस पे पर गोली चलाना ये बहुत ही गलत है। और ये जो लोग चलाए वो भी तो कभी स्टूडेंट रहे थे। ये पूरा दुनिया का स्टूडेंट तो एक है भाई, इसमें तो ना कोई ए, इंडिया का स्टूडेंट, ना Bangladesh का स्टूडेंट, ना पाकिस्तान का स्टूडेंट, तो सब एक जैसा स्टूडेंट है। इसलिए ये जो किया है इस तरह से गोली चलाना, मतलब कि जानवर को जैसे परिंदे पे गोली चलाता उस तरह से गोली चलाए, ये इसको तो बर्दाश्त नहीं किया जाता। आज हम लोग Bangladesh हाई कमीशन में जाकर के डिप्यूटेशन दे रहे हैं, उसके बाद फिर अगर नहीं होगा तो और भी ज़्यादा बड़ा हम लोग एहतजाज करेंगे। सरकार से मांग रहे हैं कि भाई जो लोग गोली चलाए उसको पकड़े और जो लोग जेल में बने बहुत सारे स्टूडेंट उनको छोड़े, फिर क्यों चलाया गया, इस पर कमीशन बैठाया जाए। जब तक गोली स्टूडेंट पे चला देना ये तो बहुत ही बुरी बात है ना।
हम लोग का डिमांड है कि Bangladesh में स्टूडेंट के ऊपर गोली चलाया गया है, एक सौ चौवालीस लोग के मौत होने की खबर है। जो लोग गोली चलाए हैं वो भी तो किसी टाइम में स्टूडेंट रहे होंगे। ये कैसे पॉसिबल है कि स्टूडेंट तो कोई दंगा वाला आदमी तो नहीं है, वो तो लिखा पढ़ा करके इंसान बनने के लिए वहाँ पे एहतजाज किया, उस पे पर गोली चलाना ये बहुत ही गलत है। और ये जो लोग चलाए वो भी तो कभी स्टूडेंट रहे थे। ये पूरा दुनिया का स्टूडेंट तो एक है भाई, इसमें तो ना कोई ए, इंडिया का स्टूडेंट, ना Bangladesh का स्टूडेंट, ना पाकिस्तान का स्टूडेंट, तो सब एक जैसा स्टूडेंट है। इसलिए ये जो किया है इस तरह से गोली चलाना, मतलब कि जानवर को जैसे परिंदे पे गोली चलाता उस तरह से गोली चला है, ये इसको तो बर्दाश्त नहीं किया जाता। आज हम लोग Bangladesh हाई कमीशन में जाकर के डिप्यूटेशन दे रहे हैं, उसके बाद फिर अगर नहीं होगा तो और भी ज्यादा बड़ा हम लोग एहतजाज करेंगे।
सरकार से क्या मांग रहे हैं आप?
सरकार से मांग रहे कि भाई जो लोग गोली चलाए उसको पकड़े और जो लोग जेल में बने बहुत सारे स्टूडेंट उनको छोड़े। फिर क्यों चलाया गया, इस पर कमीशन बैठाया जाए। जब तक गोली स्टूडेंट पे चला देना ये तो बहुत ही बुरी बात है ना। हम लोग का डिमांड है कि Bangladesh में स्टूडेंट के ऊपर गोली चलाया गया है, एक सौ चौवालीस लोग के मौत होने की खबर है। जो लोग गोली चलाए हैं वो भी तो किसी टाइम में स्टूडेंट रहे होंगे। ये कैसे पॉसिबल है कि स्टूडेंट तो कोई दंगा वाला आदमी तो नहीं है, वो तो लिखा पढ़ा करके इंसान बनने के लिए वहाँ पे एहतजाज किया, उस पे पर गोली चलाना ये बहुत ही गलत है। और ये जो लोग चलाए वो भी तो कभी स्टूडेंट रहे थे। ये पूरा दुनिया का स्टूडेंट तो एक है भाई, इसमें तो ना कोई ए, इंडिया का स्टूडेंट, ना Bangladesh का स्टूडेंट, ना पाकिस्तान का स्टूडेंट, तो सब एक जैसा स्टूडेंट है। इसलिए ये जो किया है इस तरह से गोली चलाना, मतलब कि जानवर को जैसे परिंदे पे गोली चलाता उस तरह से गोली चला है, ये इसको तो बर्दाश्त नहीं किया जाता। आज हम लोग Bangladesh हाई कमीशन में जाकर के डिप्यूटेशन दे रहे हैं, उसके बाद फिर अगर नहीं होगा तो और भी ज्यादा बड़ा हम लोग एहतजाज करेंगे।
सरकार से क्या मांग रहे हैं आप?
सरकार से मांग रहे कि भाई जो लोग गोली चलाए उसको पकड़े और जो लोग जेल में बने बहुत सारे स्टूडेंट उनको छोड़े। फिर क्यों चलाया गया, इस पर कमीशन बैठाया जाए। जब तक गोली स्टूडेंट पे चला देना ये तो बहुत ही बुरी बात है ना।
हम लोग का डिमांड है कि Bangladesh में स्टूडेंट के ऊपर गोली चलाया गया है, एक सौ चौवालीस लोग के मौत होने की खबर है। जो लोग गोली चलाए हैं वो भी तो किसी टाइम में स्टूडेंट रहे होंगे। ये कैसे पॉसिबल है कि स्टूडेंट तो कोई दंगा वाला आदमी तो नहीं है, वो तो लिखा पढ़ा करके इंसान बनने के लिए वहाँ पे एहतजाज किया, उस पे पर गोली चलाना ये बहुत ही गलत है। और ये जो लोग चलाए वो भी तो कभी स्टूडेंट रहे थे। ये पूरा दुनिया का स्टूडेंट तो एक है भाई, इसमें तो ना कोई ए, इंडिया का स्टूडेंट, ना Bangladesh का स्टूडेंट, ना पाकिस्तान का स्टूडेंट, तो सब एक जैसा स्टूडेंट है। इसलिए ये जो किया है इस तरह से गोली चलाना, मतलब कि जानवर को जैसे परिंदे पे गोली चलाता उस तरह से गोली चला, ये इसको तो बर्दाश्त नहीं किया जाता। आज हम लोग Bangladesh हाई कमीशन में जाकर के डिप्यूटेशन दे रहे हैं, उसके बाद फिर अगर नहीं होगा तो और भी ज्यादा बड़ा हम लोग एहतजाज करेंगे।
Bangladesh सरकार से क्या मांग रहे हैं आप?
सरकार से मांग रहे कि भाई जो लोग गोली चलाए उसको पकड़े और जो लोग जेल में बने बहुत सारे स्टूडेंट उनको छोड़े। फिर क्यों चलाया गया, इस पर कमीशन बैठाया जाए। भाई जब तक गोली स्टूडेंट पे चला देना ये तो बहुत ही बुरी बात है ना।